प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। आइए हम आज का हमारा अध्याय प्रारंभ करते हैं। हमारे अध्याय का नाम है नीति नवनीतम। प्यारे विद्यार्थियों, इस पाठ में कुछ श्लोक दिए गए हैं जिसका हम उच्चारण करेंगे और उसका हिंदी अनुवाद भी देखेंगे। पहला श्लोक, आपत्काले तु संप्राप्ते यन्मित्रं मित्रमेव तत्, वृद्धि काले तु संप्राप्ते दुर्जन अपि सुहृद भवेत्। भावार्थ, श्लोक कहता है आपत्काले तो संप्राप्ते यन्मित्रम मित्रमेव तत्, अर्थात आपत्काले, आपत्काले अर्थात आपत्ति के समय में तो संप्राप्ते जो प्राप्त होता है, यन मित्रम मित्रमेव वही मित्र कहलाता है। वृद्धि काले तो संप्राप्ते, और जब हम जीवन में कुछ प्राप्त कर चुके होते हैं और तब कोई व्यक्ति आता है तो कहते हैं दुर्जन अपि सुहृद भवेत, तो दुर्जन व्यक्ति भी हमारा मित्र बन जाता है। कहने का तात्पर्य है कि हमारे जीवन में जो मुसीबत के समय जो व्यक्ति हमारा साथ देता है वास्तव में वही मित्र कहलाता है। वृद्धि काले जब हम अपने जीवन में उन्नति कर चुके होते हैं तब तो शत्रु भी हमारा मित्र बनने के लिए तैयार होता है। श्लोक दो, न कश्चित् कस्यचित् मित्रं न कश्चित् कस्यचित् रिपुः, व्यवहारेण मित्राणि जायन्ते रिपवस्तथा। श्लोक कहता है न कश्चित् कस्यचित् रिपु, अर्थात कोई किसी का शत्रु नहीं होता, न कश्चित् कस्यचित् रिपु और न ही कोई किसी का मित्र होता है। व्यवहारेण मित्राणि जायन्ते रिपवस्तथा, अर्थात आपके व्यवहार पर ही ये निर्भर करता है कि सामने वाला हमारा मित्र है या शत्रु। कहने का तात्पर्य है कि हम अपने व्यवहार के माध्यम से ही इस संसार में अपने मित्र और शत्रु निर्धारित करते हैं। श्लोक तीन, पिबन्ति नद्या स्वयमेव नाम्भ स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षः, नादन्ति सस्यं खलु वारिवाहा परोपकाराय सतां विभूतय। श्लोक कहता है पिबन्ति नद्या स्वयमेव न अम्भ, अर्थात पिबन्ति अर्थात नदियां अपना जल स्वयं नहीं पीती, स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षः, न ही वृक्ष अपने फल स्वयं खाते हैं। न अंदंती सस्यम खलु वारिवाहा, अर्थात जो मेघ हैं वे अपने अनाज नहीं खाते। बादल जब जल देते हैं तो सस्य अर्थात जो अनाज उत्पन्न होता है वे स्वयं नहीं खाते। परोपकाराय सताम विभूतय, अर्थात जो सज्जन लोग होते हैं उनका जीवन सदैव दूसरों के लिए होता है। कहने का तात्पर्य ये है कि जीवन में ना तो कभी वृक्ष अपने फल खाते हैं, ना नदियाँ अपना जल पीती हैं, और ऐसे ही जो सज्जन लोग होते हैं वे जीवन में दूसरों के लिए अपना जीवन जीते हैं। श्लोक चार। अलसस्य कुतो विद्या, अविद्यस्य कुतो धनम्, अधनस्य कुतो मित्रम्, अमित्रस्य कुतः सुखम्। भावार्थ, अलसस्य कुतो विद्या, अर्थात जो आलसी व्यक्ति है उसे विद्या प्राप्त नहीं होती। अविद्यस्य कुतो धनम, और जो व्यक्ति अविद्यस्य अर्थात जो अविद्य है अर्थात जिसके पास ज्ञान नहीं है उसके पास धन नहीं है। अधनस्य कुतो मित्रम, और कहते हैं कि जिसके पास धन नहीं है उसका कोई मित्र नहीं होता। अमित्रस्य कुतः सुखम, और जिस व्यक्ति का कोई मित्र नहीं है उसके पास सुख भी नहीं है। प्यारे विद्यार्थियों, यह श्लोक हमें कहता है कि हमें अपने जीवन में विद्या ग्रहण करनी चाहिए। विद्या है तो आपके पास धन है, और धन है तो आपके पास मित्र है, और मित्र है तो आपके पास सुख है। श्लोक पाँच। सत्यं ब्रूयात् प्रियं ब्रूयात् मा ब्रूयात् सत्यमप्रियं, प्रियं च नानृतं ब्रूयात् एष धर्म सनातन। प्यारे विद्यार्थियों, श्लोक कहता है सत्यम ब्रूयात् प्रियम ब्रूयात्, अर्थात हमें सत्य बोलना चाहिए और प्रियम ब्रूयात् प्रिय बोलना चाहिए। मा ब्रूयात् सत्यम अप्रियम, अर्थात हमें अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए। प्रियम च नानृतम ब्रूयात्, और हमें झूठा अप्रिय भी नहीं बोलना चाहिए। एष धर्म सनातनः, और यही धर्म सनातन है, अर्थात यही सच्चा सनातन है। सनातन अर्थात यही सबसे प्राचीन सभ्यता का लक्षण है। प्यारे विद्यार्थियों, श्लोक छः। उत्सवे व्यसने प्राप्ते दुर्भिक्षे शत्रु संकटे राजद्वारे समचाने च यः तिष्ठति स बांधव।
श्लोक का भावार्थ, उत्सवे व्यसने प्राप्ते शत दुर्भिक्षे शत्रु संकटे। यहाँ पर कुछ चीजें गिनाई गई हैं जिसमें कहा गया है कि हमारा वास्तविक बांधव अर्थात बंधु कौन होता है। उत्सवे अर्थात उत्सव के समय यानी खुशी के समय, व्यसने अर्थात बुरे समय में, संकट के समय में, दुर्भिक्षे अर्थात अकाल पड़ने पर जब आपके पास कुछ भी ना हो उस समय, शत्रु संकटे और जब आपके जीवन में शत्रु का संकट हो तब, राजद्वारे शमशाने च, या तो राजा के दरबार में या शमशान घाट में तक आपके पास यह तिष्ठति जो रहता है वही आपका सच्चा बंधु होता है। श्लोक के कहने का तात्पर्य है कि आपके जीवन में या तो सुख हो, दुख हो, या शत्रुओं का संकट हो, या किसी प्रकार का अकाल पड़ा हो, या राजा के दरबार में रहना हो, या फिर शमशान घाट तक जाना हो, जो व्यक्ति उस समय तक आपके साथ रहता है वही विद्या वही व्यक्ति हमारे जीवन का सबसे अच्छा मित्र होता है। श्लोक सात। पिता धर्म पिता स्वर्ग पिता ही परमं पदम पितरि प्रीतिमापन्ने प्रीयन्ते सर्वदेवताः। श्लोक का भावार्थ, प्यारे विद्यार्थियों, पिता धर्म पिता स्वर्ग, पिता ही धर्म है और पिता ही स्वर्ग है। पिता ही परमं पदम और पिता ही परम पद है। पितरी प्रीतिमापन्ने अर्थात पिता का प्रेम आपन्ने प्राप्त होने पर, अर्थात पिता का प्रेम प्राप्त होने पर प्रियन्ते सर्व देवता, सभी देवता प्रसन्न हो जाते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, यह श्लोक हमें सिखाता है कि पिता हमारे लिए सब कुछ है, पिता हमारे धर्म है, पिता हमारे स्वर्ग है, अर्थात सुख का स्थान है। पिता ही हमारे लिए सर्वोच्च स्थान है और पिता का यदि हमें उनकी प्रसन्नता, यानी पिता जब उनकी खुशी हमें प्राप्त होती है, पिता का आशीर्वाद जब हमें प्राप्त होता है, तो मानो सभी देवता स्वयं प्रसन्न हो जाते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आशा करता हूँ इन सभी श्लोकों का भावार्थ आपको समझ आया होगा। आप भी अपने स्तर पर इन सभी श्लोकों का हिंदी अनुवाद जरूर कीजिएगा।